मैं आपके साथ जुड़ा हूँ इस YouTube चैनल पे और मेरे साथ जुड़ी हुई है इंडिया की वन आप टॉक एजुकेटर इन इस एक इसा टॉपिक इसके उपर आज हम बात करने वाले हैं जो की आइटिंक बहुत ही रियर्ली स्पे कोई बात करता है वाट इस दफार्स रियालिटी अगूंटल स्टेटस ऑफ ओन लाइन एजुकेटर्स जो ऑन एजुकेटर्स है यह जो आइंट टीचर्स के साथ भी होत है पर स्टिल ऑनलाइन टीचर्स या जो यह एरा डिजिटलाइजेशन हुआ है जिसमें ओनलाइन टीचिंग को काफी बढ़ावा मिला है उसमें एक बैक्राउंड यह कह सकते डार्क टूथ भी है जिसमें की मेंटल स्टेटर्स ऑफ एजुकेटर्स का जो है वो किस तरीके स है उसके उपर हम आज बात करने वाले हैं मैं के साथ और कुछ अपना ओपीनियन जो है वो से करेंगी डिफरेंट डिफरेंट करीश पर फिर्स्ट ऑफ और मैं आपसे यह पूछना चाहांगा कि आपकी यह जर्नी ऑनलाइन की रही कैसे आपने कब सुरू किया और किस तरीक से बात करते हैं तो वी और कम तुनों की अक्चॉल में वाट फ्रेंट परसन इस प्रिलिंग क्या से वही कंडिशन है क्या सब एक ही नाव पर सवार है यहां फिर मतलब सबका जो है अपने जिसे कंडिशन डिफरेंट इप्रेंट तो अफ्कॉस आपने जिसे कंडिशा जब शुरू किया था तो I was not knowing what will be the response of my audience, whether they will be liking my lectures or not. But yeah, the only thing which I have got to know from my friends, from my brother especially, क्योंकि मैं अपने ब्रदर को जो है काफी लंबे टाइम से टुशन पराती थी, जब वो 11-12th में गए, तो stream हमारी अलग होने के विर से, like he has to take tuition from somewhere else, otherwise 10th class अपने अपने टुशन पराया था. So, जितना भी मुझे कहीं से भी feedback मिलता था, I just collected that and I thought कि क्योंना मैं थोड़ा सा अपना जो दाइरा है उसको बढ़ाँ, मैं किसी और को भी पढ़ा के देखती हूं कि क्या उनको भी चीज़े समझ में आती है तो initially आज से तीन सार पहले मतलब ना YouTube पे इतना crazy नहीं था, पहले नहीं थे, तो obviously बहुत एक लंबा टाम लगया मुझे एक recognition लेने में, but yes, I have started as well as मुझे एक अच्छा response बल रहा था, शुरुआती, कम मिल रहा था, लेकिन अच्छा मिल रहा था, and you know, मतलब ऐसा होता है कि जब हम कोई नया काम शुरू करते है, तो शुरुआती दियो तो I was getting a very specific response, but it was good, but जैसे जैसे time बढ़ा, obviously, वैसे वैसे जो है, वो response जादा हुए, मतलब बहुत सारे views आने लगे, बहुत सारे लोगों ने देखना शुरू किया, but साथ साथ में मुझे एक और reality पता चली कि हमेशा सब चीजें अच्छी नहीं हो सकती है, like we have to accept this thing कि तो शुरुवाती time में जब मुझे अपनी teaching को लेके, मतलब ऐसा था कि ratio बहुत कम ही रहता था negative चीजों का, but जब ratio मुझे मिलता था, तो it was like 98 to 2%, मतलब 2% लोग अगर criticize कर रहे हैं, तो 98% लोग अच्छा भी कहते हैं, तो जो I think by God grace अभी भी as it is maintained है मेरे teaching पर शाला पे, ले कुछ एकाद कर भी लगने वाली बाते हैं, जो हमें सुधारने के लिए होते हैं, जिसे हमें इली बोलते हैं, criticism तो हो रहे हैं, लेकिन that is a constructive criticism, and I think वो एक बहुत बड़ी बात होती है, जब आप खुले दिल से अपनी कमियों को दूशरों से सुनके भी accept कर लेते हो, तो I think व आपने वाला कोई बोलेगा नहीं कि हमें क्या कमिया है, we could never correct that, तो मैंने खुले दिल से, obviously मैं यह नहीं कहूंगी कि मैं एक दम जटके में प्रो हो गई, मैंने खुले दिल से, मैंने क्रिटिसम को लेना शुर कर गया, obviously time लगा, मतलब इन सब चीजों को digest करने में में मुझे बहुत time लगा, and जो भी student मुझे criticize करते थे, लेकिन उनका एक attitude positive रहता था, मतलब बोलने का लहजा, मुझे टोकने का तरीका, मुझे सुधारने का तरीका, तो एक comment को पढ़के समझ में आ जाता था कि, क्या सामने वाला इंसान मुझे सिफ humiliate करने के लिए, वो मतलब criticize कर रह है, या मुझे सुधारने के लिए कर रहा है, तो जितने भी comment उसके बाद है, मुझे सुधारने के लिए मैं उसे खुले दिल से accept किया, and I just said, thank you for correcting me, thank you for the feedback, obviously I will work in future, जो भी मेरी mistake, उसमें फुचर में जरूर काम करना चाहिए, and यह सब हो रहा था, in between ही, I just, you know, got selected for the other platform, that has an academy, जहां कि मैं प्रेस्टों से काफी लंबे ताम से जूडी हुई हूई हूँ, and I thought that there will be a very different experience, and of course it was, but the experience था वो यह था कि, जिन बच्चों को मैं सिर्फ कमें पढ़ा करती थी, कि they are criticizing me, now I am interacting with them, and अगर उनको कोई चीज खराब लगे, तो they can just, you know, in the life classes only, they can just tell me you are not explaining this thing in a proper way, और आप यह नहीं कर रहे हो, वो नहीं कर रहे हो, then I realized कि criticizing comments से जादा, you know, उसको deal करने से जादा तफ था, life class में अपने criticism को सुनना, वो भी तब आपके students पुरे भरे हुए हैं, class में, तो वो भी एक चीज थी, but of course these are the phases of life, we have to learn every time, and that is what I am doing, तो अभी मुझे teaching field में मतलब मैं अपने teaching पार्शाला को लूँ और अन-academy के career को लूँ, दोनों को मिला के कहूं, तो अभी मुझे लगभग तीन साल से जादा होने वाले हैं इस teaching field में enter की हुए, and of course I am having a very, you know, rollercoaster type of feelings, कुछ अच्छे भी होते हैं, कुछ बूरे भी होते हैं, तो it is all about mixed up feelings, so this was the whole like starting of the journey, मतलब मतलब मैं जो आपको बताई, it was just a starting, एक डर के सांथ मैं enter तो कर चुगी थी, but I was not knowing की इसको ये आगे कैसे जाएगा, और मैं इसको control करके या फिर इसको balance basis पर मैं कैसे लिखर जाओंगी, first of all congratulations के दीज साथ आपके पूरे होने वाले हैं, और apart from that like काफी कुछ आपने सेहर किया और जर्णी काफी अच्छी भी रही है, So any thing जो मैं अगर सबसे कह सकते हूं सबसे ज़्यादा चैलेंजिग क्या था पूरेट जर्णी में, which part is most challenging? Sir, सबसे ज़्यादा चैलेंजिग ये था कि, you will feel like कि आप अपने student के लिए सब कुछ मतलब जो भी कर रहे हो, ठीक है, जो एक चीज मैंने देखी थी, from a very starting of the time, I think आप भी सुनते होंगे, लोग कहते थे कि कुछ नहीं करना चाहते हो, ठीक है, टीचर बन जाओ, ये चीज मैंने देखी थे कुछ नहीं करना चाहते हो, टीचर बन जाओ, टीचर से जादा असान जॉब क्या होती है, तो मैं in fact अभी भी आपको ये कह सकते हूं कि ये चीज नहीं अभी भी चलता है, लोगों उसके मूँ से अभी भी सुनने को मिलता है कि कुछ नहीं करना चाहते हो ठीक है, बीयड कर लो ये कर लो वो कर लो टीचर बन जाओ, बट आइ मस्ट टेल यू कि जो मैंने इतने सान में एक्स्पियेंस किया है, I think teaching is one of the toughest job, I have to say that, क्योंकि एक इंसान, मतलब कोई भी फील्ड का आप ले लीजिए, ठीक है, वो पहले पढ़ता है, पढ़ने के बाद वो अपने job field में enter करता है, तो उसको उस पढ़ाई का application form उसको करने को मिलता है, लेकिन we, like the teacher or the educators, उनका पढ़ाई भी सेम है, उनका application भी सेम है, मतलब जो आप पढ़ रहे हो उसको और जादा आपको polish करके सामने वाले को समझाना है, मतलब कुछ ज़्यादा फर्क नहीं है जाता है कि what you are gaining and what your output is, दोनों same to same है, और यह सबसे ज़्यादा challenging portion होता है कि आपको पूरी जिंदगी updated रहना पड़ता है, और updated रहने का मतलब यह है कि you have to study for the whole life, if you are a teacher, you are learning everyday and you are just explaining that to your student, आप थोड़ी देर कहीं पर रुख के यह नहीं कह सकते हो कि बस हो गया मैं updated रहना चाहता हूं, you have to learn everyday from each and everything, and तभी जो है आप अपनी छोटी छोटी चीजों से भी अपने students को बहुत कुछ गेन करवा सकते हो, और पता नहीं क्यों, मतलब शायद यह नजरिया ही हो जाता है कि एक कोई चीज हो रही है, अगर दो लोगों को बुला जाए, आप उसको देखकर बताव, आपको क्या फील हो रहा है, I am damn sure, एक normal इंसान का जवाब अलग होगा, तो भी कुछ ना कुछ मतलब अलग ही निकाल रहा होगा, या कुछ सीखने की कोशिश कर रहा हnhगा, या कुछ और निकालन की कोशिश कर रहाहला हूगा, लेकिन एक normal इंसान उसको एक बलें, थाही हैं, ये machine चल रही है तो बस चल रही है नें, एक टीचर का परस्पेक्टिव वहां पर अलग हो जाता है विकास इसको ऐसे बहुत से एक्जामपल्स के साथ लाइफ में डील करने होते हैं जो अपने वो स्टूरेंग के सामने भी रखता है तो अभी तक जो मैं मोस चालेंजिंग चीज अभी तक जहेल रही हूँ वो फिलहाल मतलब from my teaching purpose experience में आप कह सकते हैं तो मेरे teaching के मतलब जो में गेन करते हूं कि learning मेरी आस तक बंद नहीं हुई है मतलब I was not a great fan of learning anything obviously normal insan के तरह मेरा भी एक वो होता था कि I'm just fed up I don't want to learn this और अभी book परने का मन नहीं कर रहा है I'm also from that category only but इस line में आने के बाद teaching के line में आने के बाद believe me एक दिन ऐसा नहीं किया जिस दिन मैंने कहा हूं कि नहीं आज ये नहीं पढ़ते हैं या फिर आज नहीं पढ़ते हैं मतलब रोज कुछ ना कुछ आपको सीखना है और उसको फिर अपने बच्चों को सिखाना भी है वो भी एक बहुत ही कितना ही boring concept की नहीं लेकिन उसको एक interesting basis पे सामने लेकर आना है तो अभी तक teaching के एक जरिये से अगर देखूं तो इस दो इस दो मोस्ट चैलेंजिंग फिंग जो कि मैं अभी भी फेस कर रही हूं और आगे भी शायद करती रहोंगी लेकिन थोड़ा सा बहुत है ना smile के साथ अभी तोड़ा टेंशन में होगे करते हूं बाद में थोड़ा सा ज्यादा आगे साथ की चला आता है वह एक लिएवा यह लेना पड़ तो इवन आपको अब कर्या आपको अभी तक क्या मतलब पीचिंग प्रसपेक्टिव आपको क्या सब्सेर्दा चैलेंजिंग लगरभ तोड़ा है है जैसा कि we have to tell like अगर आप किसी भी फिल्ड से लेटेड होते हो तो आपको सेम कॉंसेप्ट अलग-अलग स्टुडेंट के साथ अलग-अलग इयर्स अलग-अलग बैचेस के स्टुडेंट के साथ एक नहीं एनरजी के साथ बढ़ाना होता है एक जोक सुनने के बाद बार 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 हस नहीं सकते स्टूरी को हर बार एक एक साइटमेंट तरीके से हर बैच में बतानी पड़ती है यह जो है टेकनीक के गए अगर आप वहां पे थोड़े से भी लैख हुए अगर आपकी स्पाइल आपकी एनर्जी थोड़े से भी डाउन हुई क्योंकि हम उस तरीके से सुरुवात करें उस एनर्जी ने बढ़ते देखना है और खुद की एनर्जी को कम होते देखना खुद ही एक्सेप्टेबल नहीं होता सो इस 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 मोस्ट चैलेंजिंग पार्ट पर मिंगी मतलब सेम एनर्जी मेंटीन करके रखना फॉर देखना थे सेम गॉंसेट थ्रूआउट थे एर्स वाट थे इस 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 बढ़ते जाते हैं आगे मतलब जो स्टूरेंट हमसे जो नए नए भी जूड़ रहे हैं वो उससे भी ज़दा हाई एक्सपेक्टेशन के साथ जूड़ते है मतलब उन्होंने कई से सुना है अब उनका जो एक्सपेक्टेशन होता है वो जिन से सुना है उसका एक्सपेक्टेशन मालीजे यहां पर है तो जो नए वाले होते हैं जो नए स्टूरेंट आरे पर उनका एक्सपेक्टेशन यहां पर होता है और हमारी जो एनर्जी होती है हर एक batch के साथ वो जितनी पहले थी वो उससे होड़ी सी और कम रहती है तो वो उस match करने में obviously we obviously we know कि कितना ज़ादा हमें उस एक difference को maintain करने में कितना ज़ादा एक pay off करना पड़ता है that is obviously a very challenging thing so I think मतलब मुझे अब यह भी लगता है कि पता नी जिन टीचरों से हमने पढ़ा है मतलब है हट्स ओफ to them मतलब जितना भी उनोंने हमें ग्यान दिया है and especially वो टीचरों जो इतने जादा you know age थे experience थे और जब उनसे बाते सुनते हैं कि 18 साल से पढ़ा हैं 20 साल से पढ़ा हैं I don't know how they used to maintain that much of energy that much of positive aura कि वो हमें भी inspire करते थे especially वो टीचरों जिन से हम actual में inspiration लिए हमारी लाइफ में that is why I used to say teaching is not at all easy it is one of the toughest thing I think it is not at all easy before going to another questions like पहले तुमें जितने भी viewersman को कता दो जो कभी भी online teaching में अपना कदम रखना चाह रहा है और कई सारे इस खुबसूरत दुनिया YouTube की दुनिया या जो भी जहां पर भी आपको लगता है कि आप बहुत आसानी से जो है आप आसानी से एजुकेटर बन सकते हैं definitely बन सकते हैं लेकिन उसको maintain करना या क्या challenges आपको face करने पड़ सकते हैं मेंटल लेवल पे तो उसके लिए आप ये वीडियो दिरूर देखिएगा तो फर्स्ट आप आप से यह जाना चाहूँगा कि अगर आप यहां तक पहुची हैं तो चाहे स्कूल से लेके colleges तक आप ऐसे कुछ educators होते हैं कुछ teachers होते हैं जिनको हम हमेशा credit देना चाहते हैं या जिनको हम हमेशा एक thank you note बोलना चाहते हैं तो ऐसे मैं बस उनका नाम जाना चाहूँगा और किस level पे उन्होंने किस stream-based school में या colleges में आपके कैसे मदद की थी उन्होंने कुछ ऐसे टीचर्स थे जिनका पढ़ाना भी मुझे अच्छा लगता था और वो इंस्पायद भी करते हैं कुछ ऐसे टीचर्स थे कि उनका मतलब मुझे topic या subject बहुत तफ लगता था but they used to inspire me a lot तो ऐसे कुछ टीचर्स थे हैं जैसे की बहुत initial time में अगर कहूं तो दिर वोजा सर सिदाना सर उनसे मैं ने biology गें की ती राजस्थान and he was the first person जिन्होंने मेरा इंटर्स बाया था and from that point of time मेरा एक मतलब लाइफ में टर्निंग point रहा कि no I should focus on biology okay otherwise मेरा थोड़ा सा extracurricular activity में मतलब जादा interest हो दा मतलब मैं कुछ और करूं कुछ हटके करूं but he was a person जिन्होंने मुझे biology बहुत खुबसूरती तरीके से जो है उसका meaning बताते थे समझाते थे और automatically देदरे इंटरस्ट वहां से जागा he was a very old person उस ताइम भी मतलब मैं अभी की जब बात करें तो उस ताइम पर I guess मैं शायद 8th 9th class में रही होंगी तो उस ताइम भी वो एक दादाजी के उमर के मतलब एक teacher थे you can imagine the age but he was a very good person बहुत inspired भी करते थे and even he was a paralyzed from one leg but still he used to motivate us a lot तो उनसे मैंने जो है regular guidance लेना शुरू किया and बहुत positive vibes देते थे मतलब एक होता है किसी teacher से आप बात कर रहे हो तो उसे positive vibes आना बहुत जरूरी होता है वो आपको अपने उपर भी यकीन करने में थोड़ा बहुत initial time में मदद करता है क्योंकि initial time में क्या होता है initially हमको यह नहीं होता कि नहीं हमें खुद पर बहुत ज़ता यकीन है सामने वाला जब थोड़ा सा हमारे में यकीन शो करता है तो automatically वो यकीन डेवलब होना शुरू हो जाता है and that is what happened उसके बाद मैं अपने high school में आई तो there was a teacher बहुत से अलग अलग teacher थे I think there was one of the teacher Sanjay Rawat sir he was a very extraordinary teacher I can say chemistry पढ़ाते थे believe me I hate chemistry ठीक है but मुझे उनसे chemistry पढ़ना अच्छा लगता था because वो इतनी easy तरीके से पढ़ा जाते थे कि मतलब मज़ा आ जाता था मतलब ऐसा लगता था कि wow मज़ा आ गया बहुत अलगे बात में जल्दी भूल जाते थे क्योंकि chemistry is a thing जिसमें कि अगर आपका interest नहीं आप तुरंट भूल जाओगे यह क्लास में पढ़के मज़ा आता था उनकी बाते उनकी सारी चीजह मतलब जो वो एक attitude carry करते थे मतलब बहुत down to earth बहुत जादा मतलब मुझे उनको देके लगता है कि कोई इंसान इतना down to earth कैसे रखता है इतना जादा knowledge लेकर मतलब वो चलती फिरती chemistry की पुरी book थे मतलब he knows everything अब कभी भी कहीं भी उनसे कुछ भी पूछ दो वो हर चीज का तुरंट जवाब देते थे और मतलब अलग ही ऐसा मतलब teacher बहुत देगे थे लेकिन वैसा नहीं देखा था तो मुझे लगता था क्यार इनकी personality ही अलग चीज है तो उनको देके बहुत positive inspiration में थे थी although वो बहुत ज़ादा मतलब हमारी कैतना हमें बहुत डांट लगा जाए तब he was a very strict person but बाद में वो strict से जादा हमें मतलब friendly लगने लगे मतलब एक ऐसा होते हैं कुछ-कुछ teacher की तो असे डांट के समझाते हैं लेकिन they are not injurious for our health तो that kind of thing was there तो थोड़े मसा किया थे थोड़े से डांट ते भी थे but he was a good person तो उनसे मुझे मेरे high school में थोड़ा सा inspiration मिला college time में गई तो college time में I must say की मतलब मैंने बहुत अगलग teacher से मैं मिली अपनी college time में B.S.C. से लेकर M.S.E. तर्थ but मुझे एक मतलब मेरे एक senior थे मुझे उनसे बहुत जादा inspiration मिली and I would like to take his name that is Gaurav Das और वो एक ऐसे senior है जिन्होंने throughout my journey मेरे पूरे college life मेरे बहुत है बहुत जादा and he was a person जिनको दे के मुझे लगता था I want to become like him मैं जल्दी खुद को जो हैं किसे से compare नहीं करते हूं मुझे लगा कि मैं इनकी तरह नहीं बन पाई लेकिन इनके अंदर जो गुन है न वो मुझे मेरे अंदर चाहिए मतलब इतना जादा knowledgeful person है वो पता नहीं I think मतलब 10-15 से भी जादा उन्होंने national level exam मतलब crack किये हैं जितने exist करते हैं I think maximum उन्होंने crack किये हैं लेकिन कोई उनसे मिलेगा तो कोई कह नहीं सकता है कि वो इतने knowledgeful person है और कभी unwantedly गुसा नहीं जहां पर एक normal इंसान को गुसा आजाएगा वहां पर भी वो गुसा नहीं करना चाहेंगे तो मेरे अंदर एक positive value डालने में उनका बहुत बढ़ा हाथ रहा है I don't know whether he knows these things or not but उनका बहुत बढ़ा हाथ रहा है वो बहुत कम हमें motivation lecture देते थे कि वो चलते फिर तक खुद एक motivation थे मैं ही मतलब मेरा ही नहीं बहुत से हजारों student जो भी उनके contact में थे उनके लिए चर्था फिरता motivation थे और मैं अकेली ही नहीं जो motivate हुई हूँ उनके उस मतलब जो भी वो एक कहते न एक character को carry करते थे वो चलते फिर ते एक ऐसी मतलब personality थे जिनको देख के कोई मतलब बोलते ने मतलब हर एक mint में कुछ सीख सकता था तो वो मेरी life में college time में जो है वो एक essay रहे हैं जो जिनको मैं अपना guru मानती हूँ although he was my senior बट उनको मैं अपना guru मानती हूँ बहुत से चीजों को उन्होंने develop करने में बहुत हल्की है तो ये कुछ school से लेके college life तक के जहें कुछ teachers रहे हैं and of course college में और भी professor रहें एक का नाम लेना possible नहीं होगा बहुत सारे professor रहें जिनसे थोड़ा-थोड़ा करके वो कहते हैं गुरू से ग्यान मिलता रहता है किसी से थोड़ा सा हम जादा ले पाते हैं किसी से थोड़ा कम ले पाते हैं किसी किसी इनसान की कहते हैं कि जैसे वो इनसान खुद को carry करता है या खुद को present करता है लोगों के सामने उससे भी बहुत कुछ सीखा जाता है तो यस मैंने आप से अपने teaching career में जो है कुछ सीखा है और सीख मतलब एक चीज नहीं है multiple चीज है छोटी छोटी है बटनोंने मेरी life में बहुत बड़ा role play किया है पहला एक चीज है कि आप कितने भी जादा मतलब कहते हैं डिस्टर्ब क्यों नहीं हो अपनी personal life में आप हमेशा आपको बोलते हैं आप परदा उठते ही जो है आपको अपना एक अलग character ले लेना होता है जो वो character जो दुनिया जानती है आप उनके सामने रोना नहीं रो सकते हो कि यह आईसा हो गया वैसा हो गया अगर आपको अच्छे दिन मिल रहे हैं तो बुरे दिन भी मिलेंगे तो अच्छे दिन में आप smile के सांथ जा रहे हो परदा उठने के सांथ और बुरे दिन में आप वहां पर रो क्या नहीं जा सकते हो तो एक वह कहते हैं यह यह चीज मतलब आपको अपने अंदर उतारनी पड़ती है अचानक से नहीं हो सकता कि आगर आपका मूर खराब है तो आप जाओगे और उदास मूर से सीख सकते हैं मतलब की यह नो शुरू कर दो आप अपना जो भी बढ़ा रहे हो या जो भी कर रह है और वो मैंने आपको करते हुए देखा है तो that is a great thing जो कि मैं अभी भी सीख रही हूँ इसके अलावा जो कहते हैं कि never give up attitude मतलब I must say आप में बहुत जादा है आप मतलब कहते हैं मैंने कि देखा है या सुना है राधर उसे कि जिदी जिदी पन का भी positive side होता है और वो मैं आपके form में देखती हूँ मतलब अगर एक इंसान कुछ करने की जिद पर चला आए तो वो कर सकता है वो मुझे पहले ल चीज मैंने आपसे बहुत सीखी और मैं उसको आज भी apply करते हूं कि अगर मुझे वो चीज चाहिए and if that is correct I should try my best तब तक तो at least try करना ही है मुझे जब तक मेरा inner me मुझे ये ना कहे कि नहीं अब रहने दो बहुत हो गया आप तुम अपना बर्बाद कर रहे हूं तो ये दो चीज है मैंने आपकी life से सीखी है और हमेशा भी सीखती रहती हूं और आगे भी I think बहुत सी ऐसी नहीनी चीज़े हैं जो कि मैं सीखती रहोंगी Thank you so much for your appreciation मुझे नहीं पता था इतनी चीज आप सीख रहे हैं आपका observation power बहुत strong है तो जब आपने ये बात करी थी मुझ से तब मैंने बुला कि नहीं ऐसा जरूरी है observation power अच्छी रहना बहुत जरूरी है तो ठीक है I used to observe लेकिन अभी मैं थोड़ा सा और जाटा उस पर थोड़ा सा और अच्छी से observe करने चीज़ों को कोशिश करते हूं I think that is why I am learning this much otherwise अगर आपका observation power अच्छा नहीं है तो आप learning I think this is both thing is directly proportional if you you are good at observation obviously अब बहुत सारा कुछ लर्न करते हो तो still I am improving to learn something अगर आप observe भी नहीं करो भी तो सीखो के कैसे तो like to mention like some of my educators yeah of course I would love to hear that so just like lots of teachers वहां पे थे बच्छमन से लेके अबे तक and just want to mention अलग अलग बहुत सारे कैटेग्रीज में help किया था जब हम खुछ चलना नीज में कैसे कि दो साल दो तीन साल में मैंने स्कूल जाना सुलू कर दिया था तो उस वक मेहदी हसन ना के तो सुरुवात वहां से थी और उनको देखे से लगता थे सब्सक्राइब की बात करी दिटेए और इतना अच्छा पढ़ाते थे कि आत्मी फोज आता था और उसके बाद जो स्कूलिंग रही है वहां पर एक अर्जुन सरकर के टीचर थे जो काफी करते थे और इंग्लीस कहते हैं उतना अच्छा उनको आता था जितने लोग एक्चुल इंग्लीस नहीं जानते थे तो काफी कुछ सीखने को मिलता था उसके इसके इलावा जब मैं स्कूल में गया थ थे जिन्होंने कह सकते हैं कि मेरी पूरी स्कूलिंग करी ती क्योंकि मेरा स्कूल मेरे खर से करीब करीब 15-16 किलोमेटर सत्रे किलोमेटर साइक्लिंग करनी पड़ती थी और एक पदले दुबले इंसान को जाना बहुत मुश्किल होता था तो वह मेरी यहां पे अभी बतान बीटेक में कई सारे जुकेटर से नरेन सर्थे सभी तामें थी और बात उसके बाद प्रदीप सर जो की अभी मेरे पीसटी काहिट भी है और कहतें की अल्टीमेटली अलग-अलग टीचर्स को देखने के बाद और एक पीचर जो मैं हमेशा करना चाहता हूं निरस्तिवारी जो कि पाद फाइंडर में पढ़ाते थे और इसलिए मैं मैंसें करना चाहता हूं कि मेरी लाइफ थौट प्रॉसेस जो थी उनकी क्लास देखने के बाद उनकी बाते सुनने के बाद जो है पूरी चेंज हो गई कि इंसान को तब मेहनत करनी चाहिए और सबसे पहले अपने फैमिलीज को जो है ब्राइटी देनी चाहिए क्योंकि अगर फैमिलीज नहीं है तो आपका पैसा आपका करियर आपका फेम कुछ भी नहीं है अगर आपके साथ कोई उसको सेर करने वाला नहीं है तो कि अपने साइट से क्योंकि बहुत रेरली मेंसें करते हो इतने सारे नाम आपसे पूछा था कि आपके बेसं थो आपके तो इस यह तो बाते होगे कि आपने कैसे अपनी जर्णी करी और को से अग्रेश्टे आपके बताईजी तो जैसा कि अड़ते उड़ती ख़वरों से जो है मुझे सूतरों से पदा चला है और उसके विसस पे ये क्वेस्टन में बना रही हूं आपकी जो फॉम आप अभी जो आप कर रहे हो मतलब जिस विरें सिंग को अभी लोग जानते हैं और जहां से यह इसलिए एक अपके जैसा स्टूझेंट इकडम आपके जैसा स्थूडंट अगर आपसे वह ऐसा कहें कि सर मेरा तो ऐसा ऐसा इसा कंडिशन है मतलब मुझे अपने मतलब की मेरे बैगरण से मुझे सपोर्ट नहीं मिलता है तो मैं आगे नहीं बढ़ सकता तो वोट यूद लाइक तो सज़ेस्ट कि क्या यह रियालिटी में अक्चॉल में यह रियालिटी हो सकती है कि अगर बहुत से चीज़ों का हमारी लाइफ में सपोर्ट नहीं मिलता है तो वी कांट डू एनिफिंग और आप या फिर कुछ और मैसेज देना चाहोगे इस चीज लोगों के लिए को कहीं से कुछ करना है तो गर आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे आपके गूल्स आपके सपने जो होते हैं आपको मोटिवीट करते हैं आपके डिजाइर्स मोटिवेट करते हैं अगर आपका फोकस आपके प्रॉब्लम्स पर होगा जो नहीं है उसके लिए होगा कोई सपोर्ट करें उसके लिए होगा सिप्थी सीखिंग के लिए होगा तो आप कभी भी खुद ग्रू नहीं कर पाऊगे तो कहते हैं कि प्लान चट्टानों पे नींट कर जाते हैं तो उनकी जिद होती है जिब है तो जिन्दगी बनानी है तो आप जित मेंडेल करके रखो जो चाहिए उसके लिए एड़ी चोटी का जूर लगा दो और आपके मन में सच्छाई होगी तो सारो खान की कहीं बात आप उसे मिलाने भी लिख जाती है तो चाहने के साथ मैं यहीं मेंसिन करता हो किसी चीज को सिद्दत से चाहो और उसके लिए उतनी महनत करो तो जरूर बिल जाएगी वो जी बहुत सही कहा आपने यह चीज तो वही है मतलब बोलते हैं जहां चाह है वहां रहा है बस यह कि उसको उस मकाम तक रखो कि हां तुम उसके लिए कुछ भी करने के लिए जो हैं रेडी रहो हमेशन सब्सक्राइब करते हैं कि ऐसी क्या चीज है जो एजुकीटर के मेंटल हेल्थ को इंपैक्ट डाल दी और वो कैसे डालती है सब्सक्राइब काफी कुछ डिसक्राइब काई लोग कर रहा हूंगा जो मैं देख रहा हूंगे उनके मन में सवाल यह चल रहा होगा कि आखिर आपने हेल्थ के उपर यह मेंटल इस तू बिंग ऑन ऑन ओन लाइन प्लाटफर्म और बिंग दां ओन्लाइन एजुकेटर अक दाक साइड ऑफ ऑन लाइन टीचिंग नेम और अट्व यह और है अच्छल में यह होगा अधिकी मैं हाव लेर्नर्स कोई अफेक्ट अमेंटल स्टेटर सफ एडिकेटर कैसे अफेक्ट रहता है जैसे कि कुछे का इंसिडेंट ही ले लिजे आप जैसे कि मान लीजे क्लासिस में होती है I will take the example of live classes ठीक है क्योंकि अगर आप live classes के comment deal करो मतलब आपको फिर आपके video के नीचे के comment बहुत नॉर्मल लगने लगते है क्योंकि आप live जब किसी इंसान का criticism ले रहे हो या something like that तो जैसे कि मैंने initially कहा था there is a two type of criticism मतलब कुछ बच्चे होते हैं what I have seen that कि being from the educator point of view if I'm sitting and taking some classes और कुछ बच्चे जैसे कि I don't know मतलब मुझे समझ मैं नहाता उस type कुछ बहुत कम ही होते हैं वो बहुत जादा नहीं होते हैं number में वो बच्चे लेकिन हर class में आपको कुछ ना कुछ देखने को मिल जाएंगे कि ऐसा लगता है कि उनका target आपका mental status होता है मतलब कोई educator इतना शांत दंग से क्यों class ले रहा है कैसे ले रहा है वी वांट जस्ट वी वांट डिस शांती ठीक है शांती क्रियेट कर देते हैं तो ऐसे learner I must say कि मुझे हर class में मिल जाते हैं हर class में या फिर हर batch में मुझे मिल जाएंगे कम मिलेंगे मुश्किल से उनका number you know I think मुश्किल से 10 होगा शायद बतलब 1000 बच्चों में शाद कोई 10 होगा लेकिन होते जरूर है तो उनको लगता है कि उनका एक simple सा message type करना सिर्फ एक message है लेकिन उनको ये नहीं पता होता है कि उन्हें डेर घंटे पढ़ाने के लिए हम खुद को पिछले 4 घंटे से ready कर रहे हैं इसा नहीं कि टेंशन नहीं है लाइफ में टेंशन है उसको side में रखकर एक smiling face के साथ हम आये हैं ताकि उनके अंदर उनके future के लिए एक positive औरा भर सकें उनको educate कर सकें बट कुछ ऐसे student होते हैं जो कि एक message को करने से पहले या comment डालने से पहले live classes में भी वो सुचते नहीं कि वो सामने वाले के mental status पे जाके कैसे hit करेगा maximum time जैसे कि हमें कहा भी जाता है let's avoid that हमारी audience भी कहती है जो बच्चे class में होते है माँ avoid कर दो sir avoid कर दो but sometime it is not in that condition कि मैं उसको avoid कर दो कभी-कभी में लिए फिर जवाब देना जरूरी हो जाता है या of course वो mental status को hit करता है मतलब आप मालें जो बहुत अच्छे mood में आए है और किसी का कोई एक type का offensive जीज जो कि एकदम out of track होता है उस किसी नए comment box में डाल दिया वो आपको hit करे गई वो आपके leave it ma'am, let's leave it sir उनके लिए वो बहुत आसान होता है कहना लेकिन उस जगे पे उस topic का मतलब उस चीज का एक topic बना जिसका topic मतलब की कोई जो भी comment डाल रहा है उसका topic मैं हूँ so sometime it is not acceptable जो भी comment कहा जाता है if it is a positive comment obviously हम खुले दिन से उसको accept करते हैं आस time हो गया है हमको पता होता है कि कौन सा हमें सुधारने के लिए आ रहा है और कौन सा हमारी class की शांती को बिगाडने के लिए comment आ रहा है तो या of course वो बहुत challenging हो जाता है अब उसमें दो तरीके होते हैं या तो हम react करें and sometime we just have to ignore that comment ignorance we always try to do that let's ignore at that time क्या वो कमेंट का जो feel होता है जो mood regulations होता है although sometimes we try to ignore that so क्या वो क्लास के बाद कभी affect करता है कि after the class आप उसक्मेंट से मैं आपको अपनी feeling में दाती हूँ मैं ना बच्चों को मतलब मेरा एक I don't know whether it is wrong or right but I don't want to school मैं चाहती नहीं कि मैं सामने वाले के ना कुछ भी कड़वा बोलू मुझे नहीं पसंद आता है लेकिन जब सामने वाले मुझे trigger कर देता है ना तो मैं फिर उनके लिए मुझे कुछ ना कुछ ऐसे शब नहीं बोलूगी कि जो मतलब मेरी profession पर दाग लगा दे ऐसे शब मैं नहीं बोल सकती हूँ मतलब मुझे मेरा profession अलाओ नहीं कर गया क्योंकि मैं किसी के लिए वहाँ पर role model का काम कर रही हूँ मतलब उल्टे पुल्टे चीज़े मैं नहीं बोल सकती हूँ लेकिन फिर भी जो भी उस इंसान ने बोला है भले मैं उसको लहजे में ही जवाब दू लेकिन मुझे एक out of track जाके जवाब देना परता है और वो मेरे mental status को लगता है and believe me उस दिन मैंने कितनी भी मेहनत की हूँ कितनी ही अच्छी classes क्यों ना दी हूँ रात में जब मैं सारी classes close करते हूँ तो मुझे ऐसा लगता है आज का दिन बिकार गया सिर्फ वो एक पांच मिनट का या रादर टुसे एक मिनट का वो comment जिस पे शायद मैं मुश्किल से दो मिनट बोली होंगी in reaction of that लेकिन वो मेरा पूरा सुबह के सुबह सरे के शाम तक की मेंट को मतलब एक तरफ कर रेता है और वो फिर रात तक भी मेरे दिमाग में घूमता रहता है मुझे कभी ऐसा लगता है कि क्या मैंने react करके गलती की क्या मुझे नहीं react करना चाहिए था क्या मुझे ये नहीं बोलना चाहिए था वो नहीं बोलना चाहिए था, यह बहुत से calculation होते हैं, but I'm damn sure कि जिसने वो comment किया होगा, उसके दिमाग में ऐसा कोई calculation नहीं जाता है, तो यह obviously mental status पे बहुत effect डालता है, I think मैं आपको बता सकते हूँ, hours के basis बताना हो न, तो मेरे उपर उसका effect जो है, more than four to five hours का रहता है, उसके बाद मैं उस zone से बहा निकल दियो, जोती, just leave it, हो गया, अब वो हाथ से निकल गया, बोलते हैं, तीर कवाम से छूट चुका है, वो आपस नहीं आ सकता है, तो मुझे खुद को समझाने में वक्त लगता है, कि वो कब कल की बात थी, आज नया शुरुवात हुआ है, let's just leave it and just start with very fresh, तो ये एक mental challenge होता ही होता है, वो आज भी होता है, learners, मैंने भी feel किया है, मतलब accordingly, ये कि जो educators के respect होती है, जो teacher के respect होती है, आपके सामने आउनलाइन क्लास में disrespect किया गया हो किसी कमेंट है, किसी चीजों से, of course sir, मतलब मैं अपना perspective बताऊ ना, तो मुझे जहां तक लगता है कि, ठीक है, एक guru अपनी इज़त खुद कमाता है, लेकिन एक student भी इज़त just ऐसे ही नहीं करने लगता है, वो इज़त देना सीखता है, एक क्लास का जो माहौल होता है ना, उसमें वो सारी चीज़ें सीखता है, कहने को हम कहते हैं कि, हाँ, यह ऐसा गलत बहेव कर रहा है, पक्का इसके माबाप ने इसको कुछ सिखाया नहीं होगा, बट लोग यहीं नहीं सोचते हैं कि, बच्चा माबाप के साथ वक्त बिताया ही कब, बच्पन में, वो स्कूल में अपना maximum time spend करता है, जब वो बड़ा होता है, कॉलेज में आता है, तो अपने टीचर से बहुत कुछ सीखता है, बहुत कुछ होता है, तो वो अपनी जिन्दगी का जादातर हिस्सा तो वो अपने educational field में आ रहा है, वहीं से वो gain कर रहा है, तो कहते हैं कि जो student अपने school या college life में, जब टीचर की respect नहीं कर पाता है, तो उससे आप future में भी expect नहीं कर सकते हो, कि वो respect करेगा या नहीं करेगा, that is the thing, तो मुझे ऐसा लगता है कि जो, कहते हैं पहले एक mahal था कि offline class हो, आपके guru आपकी class में है, आप उनको पसंद करते हो या ना पसंद करते हो, उनको wish करने के लिए आप अपनी कुर्सी से उठा करते थे, तो ये बोलते हैं कुछ-कुछ ऐसे tradition थे, rather to say, कि वो, बतलब हमारे अंदर नहीं एक moral thought भड़ते थे, कि if you are not liking someone, लेकिन if the front person is a guru, चाहे वो guru किसी का भी हो, तो आपको कम से कम उसको एक respect नाम की चीज आपको देनी पड़ेगी उसको, एक कहिए ना हर एक रिष्टे का एक थोड़ा सा एक लहजा होता है, आपको वो लहजा maintain करना पड़ता है, जैसे कि school या college life में मैं सब टीचरों को पसंद नहीं करती हूँ, लेकिन ऐसा नहीं है कि वो मेरे सामने आगे तो मैं बैठी रहूँगी और मैं उनको wish नहीं करूँगी, of course मेरा काम है, मैं उठूँगी, wish करूँगी जरूत पड़ा तो मैं उनके पाउं भी छूँगी उनके आशिरवात के लिए, तो पसंद ना करना है something like कि मुझे उनका समझ में नहीं आ रहा है, that is why it might be I'm not liking his or her teaching, but that doesn't mean that he or she is a bad person from a very personal life, तो ऐसा जरूरी नहीं होता है, मतलब teaching और personal life दोनों एक नहीं होती है, होता है जिसके साथ हमारी wipes मिलती है, हम उनको अपना best teacher करे लेते हैं, जिनके साथ wipes नहीं मिलती है, उनको हम कह देते हैं कि okay fine, मतलब हम उनको पसंद भी ऐसा नहीं करता है, कि पसंद करते हैं या ना पसंद करते हैं, दोनों में से किसी category में नहीं आते हैं, लेकिन उनकी हम respect करते हैं, किसी को disrespect नहीं करते हैं, लेकिन अभी ऐसा हो गया है कि, एक student सिर्फ respect भी नहीं, आई डाधर तो से सारे student लेकिन नहीं होते हैं, majority of the student of course, उनको पता है कि, जिससे आप विद्या का दान ले रहे हो, वो आपका गुरू कहलाएगा, लेकिन कुछ percentage of student रहते हैं, जो कि इन सब चीजों का बोलते हैं, पुरा बवाल मचा के रखते हैं, उनके लिए एक teacher, teacher नहीं होँआ, वो एक tape recorder की machine हो गया, कि button on कर दो, अब वो लगातार बोलते जा रहा है, जब ending time होगा, तभी वो रुकना चाहिए, तो obviously वो students जो होते हैं, वो एक ऐसा impact डालते ही डालते हैं, और उनहीं के वाज़े से, मतलब कि जहां तर मुझे लगता है, थोड़ी सी challenging हो जाते हैं, आप बिल्कुल मैं agree कर दा हूँ आपकी बात से, और एक और point जिसको मैं उठाना चाहूँगा, haters, कुछ ऐसे क्योंकि, और वो haters, sometimes I have seen that कि, उनका कोई मकसद नहीं होता, या वो even though learners भी नहीं होते, वो बिना किसी बात के आप से, आपको पसंद नहीं कर रहा है, या कुछ ऐसे करें, इन डारेक्टी जो है, जिन्नोंने आप से पढ़ानी, जो आपको जानते रही, ना तो personal life में, ना professional life में, फिर भी आपको hate करेंगे, आपके बारे पे पुरा सब्द बोलेंगे, जो कि उन से मांगा नहीं गया है, मतलब मुझे सब्सक्राइब इनका कोई aim नहीं होता, इनके पास कुछ होता नहीं करने को, तो इनको लगता है, सामने वाला इतने शान दिमाग से कैसे काम कर सकता है, मतलब हम जिन्दगी में कुछ नहीं कर पारे, और सामने वाला इतना कुछ कर जा रहा है, कैसे कर जा रहा है, तो मुझे लगता है उनका मकसद ही ही होता है, कि let's spoil everything, मुझे जहां तक लगता है, मतलब ही जो हेटर वाटे, मुझे नहीं पता है, इनको हेटर कहना चाहिए, या फिर इनको get well soon कहना चाहिए, I have no idea, कि मतलब what they want, मतलब वो ऐसे लगता है, कि और कुछ-कुछ तो ऐसे होते हैं सर की, जो सीखने नहीं आते हैं, ये सिखाने आते हैं, and my question is that, कि जब इतना ही पता है तुमको, तो तुम हम से क्यों सीखने आये हो, what a life they are leading, okay, they are having the name recognition, they are getting the fame, they are getting lots of love, lots of compliment, lots of things, लेकिन the reality is like, कि हम अपने उस dark face को सामने ही नहीं आने देते हैं, but it's not only about कि, जो दिख रहा है, वो हमेशा पूरा सच नहीं होता है, आप देखते ही वही हो, जो फेस हम अपना दिखाना चाहते हैं, हम अगर हमेशा इस smile के साथ आते हैं, तो आप हमेशा हमें हसते हुए ही देखोगे, क्योंकि हम चाहते नहीं हैं कि हम आपको अपना dark side दिखा, जो हम लोग face कर रहे हैं, mentally जो challenge हो रहा है, जैसे सर ने भी कहा, बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं, जैसे एक ही concept को रोज बढ़ाना, आप एक ही jokes पर कितनी बार हस सकते हो, एक बार, दो बार, तीन बार है, ऐसे ही होता है कि आप एक ही concept पर interest के साथ, रोज-रोज कैसे बढ़ा पाते हो, तो वो भी एक challenge में ही चला आता है, लेकिन ये बात, जो सुनेंगे उनको पता नहीं चलेगा, जो कर रहे हैं ये, उनको पता है कि, इस वेरी वेरी टॉफ तु मेंटेन दे सेम इंट्रेस्ट, ऑन सेम टॉपिक, इन सेम क्लास, विद डिफरेंट बाच्च, तो ये एक होता है, तो मतलब इसको कैसे मतलब एक साथ लेके आया जा सकता है, बट या, डीज आर ठिंग्स जो कि अभी चल रही है, और रियालिटी भी है, कहीं ना कहीं, इसको बोलते हैं, हिल्दी और अनहल्दी कॉम्पेटीटर्स, कुछ ऐसे कॉम्पेटीटर्स होते हैं, पहले के जमाने के लिए दूसरी को नीचे गिराना पसंद नहीं करते थे, उसमें सब्सक्राइब करना होता था, लेकिन आजकल के खासकर ओनलाइन में क्या होता है, कि लोग सामने वाले को अपने उप बढ़ाने के लिए सामने वाले की कोशिश करते हो, उसमें सबसे बड़ा जो हतियार होता है, क्योंकि वी आर्टीचर्स हैं हमारा मेंटल हेल्थ सबसे जरूरी हतियार होता है, अपने मूट को सही तरीके से पिप्रजेंट करना, कि मैं कैसे पूछते हैं कि मैं कैसे पूछते हैं कि कहीं भी मान लीजाएं, I don't know मतलब ये कॉंपटीटर्स कहां से आते हैं I have no idea, उनका मकसद क्या होता है, मैंने उनका कुछ नहीं बिगाड़ा है, फिर भी I used to listen so many like awful things about me, जो मैंने कभी किया नहीं उस चीज के लिए मुझे ब्लेम करते हुए वो देखे जाते हैं कि वो मेरे बारे में ही बोल रहे हैं, इंडारेक्ली बोल रहे हैं, इंडारेक्ली बोल रहे हैं, वाट्सॉएवर, but what I have think like, कि उनके पास और कोई option नहीं है, मतलब वो मेरे साथ मेरे साथ मेरे रास्ते में, मेरे बराबरी में शायद वो चल नहीं सकते हैं, इसलिए उनको लगता है कि अगर इस race में दौडना है और मुझे सामने वाले से अगर आगे निकलना है, तो मैं अपनी race को मैं अपनी speed को तेज करके निकल ही नहीं सकता हूँ Let's do the second one thing जो बहुत simple है बगल वाले को dietary race के बाहर गिरा दो अब जब मैदान में एक ही बंदा डोड़ेगा तो obviously एक ही जीतेगा लेकिन बोलते हैं रेस का मज़ा तब होता है या किसी भी चीज का मज़ा तब होता है जब उसमें बहुत से लोग दोड़े तब वो कहलाती है race अकेले भागने का क्या है मतलब तुम बैठे भी रहोगे तो भी तुम ही जीतोगे चलोगे तो भी तुम ही जीतोगे तो what I have thought like की वो शायद उससे आगे खुद नहीं निकल सकते हैं इसलिए वो मेरे को defame करने की कोशिश करते हैं तो कहते हैं कि जिसकी बोलते हैं जिसकी तारीफे नहीं रोकी जा सकती है उनकी बर्णामिया शुरू कर दी जाती हैं वही वाला हाल है मतलब कि कि हम तुमसे आगे बढ़के नहीं निकल सकते हैं तो बेटर है तुमको ही पीछे करना शुरू कर दे वो भी गलत तरीके से तो आजकर के टाइम में जादा ही कुछ हो रहा है कि लोग अपने उपर नहीं फोकस करते हैं सर की हम में क्या कमी है कि हम ऐसा नहीं कर पा रहे हैं वह यह सोचे को कुशिश करते हैं कि उसमें जो अच्छी चीज़े ना उसको गिरा दो ठीक है उसको भी और नीचे लेकर चले जाओ दाट विल बीजिएस्ट वां क्योंकि दूसरों को गिराना असान है खुद को उपर उठाना बहुत महनत लगती है एक यूनीक चीज़ें क्रिएट करने में आप जिसके लिए जाने जाओ उस पे काम करने में कितना वक्त लगता है यह आपको भी पता है मुझे भी प होती है तो इस चीज़ पे मतलब वही हो जाता है कि अब आप इसमें क्या कर सकते है या तो उनकी तरह काम कर सकते हो जो कि मेरा दिन गवाही नहीं देता है मतलब मैं किसी और किसा किसी और से आगे बढ़ने के लिए मैं खुद को नीचे नहीं गिरा सकती है I would prefer कि मैं भले व मैं बहुत जरूरी होती है अगर आपको जिन्दगी में आगे बढ़ना है तो I think ये एक मेंटेन करना बहुत जरूरी होता है simple भाशा में और कहूं तो चमरी मूटी कर लिए मैंने मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता और कोई कुछ भी कहे मैं बस अपने अपने उस रास्ते क पकड़ चुकी हूं और मैं भले ही सही छोटे-छोटे कदम ही सही बट मैं लेती रहूंगी मुझे फर्क नहीं पड़ता कौन क्या कह रहा है क्यों कह रहा है किस ग्रज मैं कह रहा है मैंने उसका कुछ नहीं बिगाया क्यूंकि जिन से मैं मिलते हूं उनसे मेरी दोस्ती होत तो मैं फिर अब इस चीज़ पर ध्यानिंग लेती मुझे लगता है ठीक है वो अपना काम कर रहे हैं मैं भी अपना काम करते हूं नहीं तो मैं बिल्कुल एक दिकरता हूं जिससे आप मिलती है दोस्ती हो जाती है करो कुछ अच्छी चीजे सीखो सामने वाले को अच्छा सिखाओ तो दुश्मनी में तो कुछ रखा नहीं हुआ है इस पर बात करते हैं मोटी चमडी और नोट्स तो वैसे तो ऑफ-लाइन का ऐसा कि आप मारकर लेगे गए एक्स्प्लेइन कर दिया लोगों को लगता है कि आप जो है अक्सर लोग ऐसा बोलते यार आफ-लाइन टीचिंग इस डिफिकल्ट ऑलाइन इस वेरीजी विपॉस इ तो तीन चीज़े जो मुझे लगती है मैं आप सो वैरीफाइड मलब कुछना चाहता हूं कि आपको उसके अलामा आप क्या लगता है तो जैसे पहली चीज़ नोट्स जिसको लगता है कि लिखके ऐसे आगया सामने वाला बंदा मुझे इनिसली एक क्लास की स्लाइब बनान तो थोड़े कम टाइम लगते बड़ स्टिल अपडेट करना होता है उसके अलामा वो कंटेंट जो होता है कही न कहीं लोग शेयर करते हैं आनेथिकल मैनर्स में तो यह चीज़े कहीं न कहीं में मेंटल लेवल को भी डिस्टॉप करती क्या मैंने इतनी महनत करी मैंने इतने कि यह ना तो लोग उसको फिर लोग उस वैल्यू को जो एफ़र्ट या जो टाइम आपने पुट किया उसको प्रिपेर करने में वह लोग इतनी इसली कर देते तो आपको ऐसे लगता कि या इतनी महनत का फिर क्या फायदा हम भी उसी तरीके से जाते जैसे बागी लोग करत कि यह एजस्टिबल हो जाता है बिकॉस वी आड़ टीचर हमारा काम ही है हमारी जनरेशन को एजुकेट करते रहे नौर आने वाली जनरेशन को भी एजुकेट करना पर देखते हूं कि मतलब उनका एम यह नहीं होता है कि सामने वाला एजुकेटर बस उनका एम इसली होता ह कि बिकॉस आम जोतिकुमारी एंड़ परसन वां टुशेर माई नोट यह उसका कोई मकसद नहीं होता है तो उस टाइम मुझे से लगता है कि यार क्या फाइदा मतलब मैं इतना एक्स्क्लूजिव चीजों को लेकर आ रही हूं आपने तो बहुत कम बोला असल कि आपको एक साल लगा दिए एक यूनिट के नोट्स बनाने में मतलब यू कन जिस्ट इमाजिन कितनी अब उस महनत को ना मैं शब्दों में बया नहीं कर पाऊंगी वो मेरा वो मैं जानती हूं मतलब एक स्लाइड को एक मतलब आई कैचिंग तरीके से बनाने में कितनी महनत जाती है वो वही इंसान समझ सकता है जिसने दो घंटे में स्लाइड बनाई हो और उसको खुदी अपनी स्लाइड पसंद ना रही हो तो उसको पदा चलता है कि उस पर और महनत की रिक्वार्मेंट होती है तो अफकोस स्लाइड पे कोई भी नोट्स बनाना बहुत बहुत जादा टाइम लेता है मतलब सोच भी नहीं सकता है इंसान जब आपूर्म करते हो नहीं कि बिसको फीने में कितना टाइम लगता है और वो ज़रूरी होता है और जैसे कहते हैं जैसे वक्त जैसे आगे बढ़ रहा है अभी का टाइम ऐसा हो गया है सर की मतलब हम सिर्फ बोल के कुछ शब्द लिखकर नहीं आगे बढ़ सकते हैं हमको बच्चों को कुछ content भी देना है क्योंकि बोलते हैं कि बच्चे कौन सी चीज़े मतलब major तरीके से जहां पर suffer होते हैं colleges में या school में is like teacher ने एक बार जो बोल दिया जब तक वो दुबाया repeat नहीं करेगा वो student copy में लिखने ही सकता है और अगर वो miss कर गया मतलब वो miss कर गया अब किसी को नहीं पता कि teacher ने इस point पे कौन सी line बोली थी कौन सी चीज़ें बोली थी तो हम और आप जिसे educator क्या करते हैं उसी को थोड़ा सा असान करने के लिए हम notes provide करते हैं कि तुमको जब हम पढ़ा रहे हों तो तुम सिर्फ अपने कान और brain का इस्तमाल करो लिखने का काम तुमें ना करना पड़े वो काम भी हम अपने यहन से करते हैं तो of course it is a very much time as well as energy consuming fact हो जाता है लेकिन बिलकुल जब इसका unethical basis पे इस्तमाल होता है तो लगता है कि यार कोई फायदा नहीं है मतलब इससे तो better है कि normal जैसे होता है किताब खोल लो और अराम से main main point जो है मतलब फिर हमें 4-5 घंटे अपनी life की एक slide पे spend नहीं करना पड़ेगा जो हम generally spend करते हैं तो जो भी student होता है उसको भी चीज सोचना चाहिए कि unethical तरीके से not only आपका और मेरा है किसी भी teacher का कोई भी content जिस पे वो महनत कर रहा है चाहिए आपको किसी के book को share कर रहे हो या किसी के content share कर रहे हो या किसी की slide share कर रहे हो जिस भी इंसान की महनत है उसमें उस पर पूरी अपनी महनत लगा है जरा उसके बारे में सोचे जितनी आसानी से आप उसको unethical basis पे circulate कर देते हैं उसने पता नहीं कितने महीने से अपनी पूरी नीद रहे होगी उस content को बनाने के लिए उस book को publish करने के लिए उस slide को prepare करने के लिए लेकिन उस condition को कोई तब तक face नहीं कर सकता जब तक वो उस condition में आके ना बैठें जो कि एक जरूरी हो जाता है तो I don't know कब कब इंसान सामने वाला इंसान ये चीज समझे का यह जब हमारी जगर पर आएगा शायद तब समझे यह सारी चीज़े कहीं नहीं कहीं आपके आपके mental level पर काम करती है और इसलिए में पॉइंस के उपर इसका सब्सक्राइब और चीज हमारे साथ आती है इस ऐसा नहीं रखता आपको कि यार क्या रोबोट जैसी हाला तो कोई सिर्फ एक कैमरे को देखके पूरी एक्सप्रेशन को इमेजिन करना होता कि बच्चे को समझ में आ रही कि नहीं इसलिए मेरे लिए ऐसा लगता था कि मतलब मैं अच्छों आपको जोक सबाने पड़ते हैं और कुछ न कुछ करके उनको बीच में हसाते भी रहना है उनको ये ना लगे कि बस एक लेक्चर शुरू हो गया है बस अब कहीं नहीं रुखने वाला है तो हमें सब चीजों का ध्यान अखना है कि बच्चा इंट्रेस्ट भी ना खोए हमारी बातों के साथ वो को रिलेट भी करें और साथ ही साथ मतलब उसको ऐसा ना लगे कि बस पहले जो होता था कि बस एक लेक्चर चल रहा है हो गया काम खतम वो उसको समझ पाए उसको बोल के मीडियम से कुछ ऐसी चीज़े होती है कि जो शायद पिक्चर के थरू समझाना भी पॉसिबल नहीं होता है उसमें फिर आपके इमाजिनेशन बेस पर थोड़ा बहुत काम आपको करना पड़ता है तो तो सिफ कहने को हम टीचिंग कर रहे होते हैं लेकिन अधर टाइम आ आज का क्लास करके और जब बच्चे वह बोलते हैं तो ही मतब आइधिंग आप भी सुकून से सोपाते होंगे और मैं भी सुकून से सोपाते हूं कि हां आज की क्लास या आज का दिन जो है सक्सेस्फुल हो गया और से क्लास के लिए अप्ली क्लास को पढ़ा भी दो तो बिवन होगे वर्टोल स्क्रीन पे तो वह बहुत ही चेलंजिंग हो है और उसमें जैसे आपने बोला मुल्टिपल पर्सनालिटी आपको साथ रखनी पड़ती आपको ही कॉमेडियन की तरह भी बीएव करते हो और मैं तो मेरे अंदर से कॉमेडी कुछ जाते हैं निकल जाती है तो होता है कभी इंद इसलिक की सम्टाइम्स ऐसे कंडिशन्स भी दीन थे design बात करते हो हुं हम इस्टुकेटर phones transit से काफी होते हैं का SAM 있는데 कड़ यह चाना पड़ता है क्योंकिव हम संटाइब सम्टाइम क्लास को हटा आनी सकते हैं युद्तनी सब्सक्राइब कितनी हटाएंगे तो एक बार अगर वो डेली का रूटित बनता है तो उन सिचुएसंस में काफी लेवल हाई हो जाता है या पैनिक लेवल हम जल्दी रियक्ट कर देते हैं तो मेरे को लगता है कि पेसेंस लेवल सुड भी हाई या हमारा जो है टॉलरेस पैसे लेवल के बदलब कभी-कभी तो ऐसा होता है ना कि ऐसे-ईसे सवाल के भी जवाब देने पड़ते हैं जो कि मुझे असा लगता है अगर स्टूडेंस सामने होता तो मेरी मार पीठ हो जाती उससे लिटर्ली मुझे कभी-कभी सेरियसली या लगता है मैं तो बच्चे लिया जाए अब इस बात को मजाक में लिया जाए ताकि पूरी क्लास लाइट रहें कुछ ऐसे चीज़ें आही जाती है तो मेरा मानना है कि I think teaching मतलब जो मैंने अभी तक experience किया है मेरे teaching style से भी जादा उपर लेवल पे मेरा patience level है अभी फिलहाल में क्योंकि आपका temper आपका patience level अगर आना तो वो पूरे class के shanty भblack कर देगा और इतने प्रकार के student मेलेंगे ना असर कभी-कभी मुझे लगता है कि मैं teaching चोड़न के student behavior पे study करना शुरू कर दो इतने प्रकार के student इसके वाल इतने प्रकार के सवाल किसी किसी सवाल और सरो कुछ-कुछ सवाल तो इतने सोंच रखने वाले लोग होते हैं अब उस ताइम पे कुछ ऐसे भी सवाल होते हैं जो आपको बोलते ना वह आते ही इसलिए हैं ताकि पेशन से वहल को टेस्ट कर सकें And of course, we have to pass, we have to pass, sometimes we react, but 90% of the time, we have to pass in that patience level exam. So, what are the questions in the form of students? I am not talking about the valid questions, which are the doubts, which are valid questions, which are not going to be discussed. That is our job, to solve the doubts and to take valid questions. I am talking about an out-of-the-track question, which doesn't have to take anything from that area. आसे कुछ लेना देना नहीं होता है, हाँ. कुछ लेना देना नहीं होता है. ऐसे सवाल को जो है, थोरा सा मतलब, उसमें फिर पेशेंस तावल कि टेस्टिंग हो जाती है. एक इसी चीज़ से लेटर जैसे आपने बोला कि मारवीट हो जाती, तो बच्चपन में हम ऐसे स्कूल में करते हैं हमारी बहुत मारवीट, मलब हमें मारवीट का मारव गया है, और हम बुरा भी नहीं मान देते के वह टीचर का. लेकिन ऑलनाइन अर्नर्स या ओलनाइन सिस्टम में जो लेर्नर्स का इगो होता है, काफी जल्दी रहत होता है, आप में लगता से चीज़ी का इंचा सब्साण देखे रहा है। से कभी आफका में अनुकी अन्टर ठीजब हुआ है। कभी ऐसे कंडिसुस देखें, आपने. सर, बहुत बार ऐसा होता है मदाप की मान लीजे की पूछ बहुत छोटा सा वर्ड किसी बच्चे ने पूचा, मैं इसका मतलब क्या होता है तो मैं वहाँ पर दो काम कर सकती हूँ या तो उसको उसी वाक्त जवाब दे दूं कि इस word का meaning क्या होता है और मैं उसको ये सिखा दूं कि बेटा तुम paralyze हो तुम अपने से एक word का meaning भी नहीं समझ सकते हो और जब मैं उसको जवाब दूंगी सर तो उसे क्या सीखने को मिलेगा कि अगली बार किसी word पे मैं अठका तो मैं दुबारा से map के पास ही आऊँगा क्योंकि मेरे पास और कोई option नहीं या तो मैं दूसरा काम कर सकते हूँ कि मैं उसको रास्ता दिखाऊं कि इस शब्द को कल Google पे search करके आना मुझे भी meaning बताना और बताना कि इसका meaning तुमको क्या मिला अगर तुम गलत हुए तो I will correct you लेकिन तुम सही हुए तो उस दिन तुमने दो चीज़ सिखा उस word का meaning और अपने problem का solution जो तुम खुद भी solve कर सकते थे तो मैं हमेशा student को ये कहती रहते हूँ dependency उतनी ही रखिए जितने की जरूरत है dependency जब जरूरत से ज़ादा हो जाती है सर तो वो आपको mentally paralyzed कर देती है और जो आप mentally paralyzed होते हो तो obviously this thing will happen तो वही हो जाता है कि student जो है मतलब माल लिजे कोई भी चीज पूछ रहा है वो तो उसका एक area यही होता है कि मैंने उसको बोल दिया कि Google से आप search कर लीजिए तो उसका कुछ-कुछ बच्चे होते हैं मैं बोलते हैं रिवर्ट बैक करने वाले तो आप यहां क्यों बैठी हो आप से पूछ रहे हैं आपको बताना चाहिए न तो they are into that ठीक है वो मेरे suggestion का counter answer करते हैं क्यों कि जब मैंने उनको कहा कि Google पर search कर लो उनको वह बात ego पर लग दिया उनको लगा कि शायद हम question को टाल रहे हैं इसलिए कह रहे हैं Google पर search कीजिए लेकिन उनको यह चीज समझ में नियादा कि हम उस वक्त पर उनको दो दो चीज़ें सिखाने की कोशिश कर रहे हैं क्योंकि आज के time में उनके पास बहुत से option हैं सीखने के लेकिन हम नहीं चाहते हैं कि वह mentally paralyzed हो कि सिर्फ एक परसन पर डिपेंड करें कि कल को उनको अकेले चलना है हम उनको साथ दी सकते हैं वह भी station तक आपको नहीं लगता कि क्योंकि मैंने यह चीज़ फील की हुई है कि normally हम ही responsible इस चीज़ के लिए दिरस्टू मेनी यूट्यूब चैनल स्टूपनी एजुकेटर्स जो कि हम स्पून करवा रहें बच्चों से यह कॉमन से हम जब पढ़ते थे तो हमारा इतना नीचे नहीं था है काचकल के बच्चों का कॉमन से से इतना होता है कि वो आके एजुकेटर से पूछते हैं वेरी इसली बट स्टिल उस चीज़ के लिए वो ग्रूप्स में करेंगे वो जो इधर उधर भूमेंगे फिरेंगे सो यह कहीं ना कहीं हम इतना स्पून फिडिंग कर देते हैं यह कुछ ऐसे जो है ऐसे जो डिपेंडेंसी बढ़ रही है बच्चों की तो वे चीज़े हमेशा मिलती है आप यह भी मानुए कि हम जब हमारे टाइम में थे उस टाइम भी डिस्टाक्शन फाक्टर कम नहीं थे उस टाइम भी ऐसे कंडिशन कम नहीं थे लेगिन कहते हैं कि बच्चे को पता हो अपने एक मुलते हैं हमारी जो अंडेस्टाइनिंग उसका इस्तेमाल करते हैं क्योंकि यह सिचुवेशन आपके हमारे टाइम में किसी और फॉर्म में थी यह नहीं कहूंगी बिलकुल एपसंती हमारे टाइम में किसी और फॉर्म में थी अभी आजकल का डिजिटल मतलब बहुत जादा हो गए हैं एजुकेशन जादा फोकस की जारी है तो इस टाइम पे भी वही चालेंज जिसे लेकिन किसी और फॉर्म में हैं अब इसमें यह बच्चे के उपर पूरा डिपेंड करता है कि वो क्या चाहता है क्या वो सामने वाले के तुरू तुरांत मैनूपल करवाई जा रही है तो तुम क्यों स्पून फीडिंग कर रहा हो फ्यूचर लाइफ में तो आतुमको स्पून फीडिंग से तो कुछ काम नहीं होना है तो कहते हैं स्टूडेंट खुद भी नहीं सोचना चाहता है आपको लेजी बनाने के लिए शुरू से लेकर चाहे है व आइपर एक्टिव जोन में एंटर करके अपने लिए कुछ अच्छा करना चाहते हो अपने लिए कुछ गेन करना चाहते हो तो सेकेंड सेकेंड जो हमारे फ्रंट एरिया होता उसको तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते हैं तो इसमें मैं फ्रंट वाली चीजों को तो मैं ब्लेम ह कि और खुब्वी सेलेक्षम करना चाहिए कि तुम बोलते हो Ηurpose करना चाहिए खुब्र तो लगता है कि यह भी एक तरह काम कर रहा है क्योंकि वह इमोशनल टच जैसा कि आफलाइन क्लासेज में होता है जो हमें उधर से पढ़ा रहा है तो ऐसा भी जो होता है कि हमें लगता है कि या थोड़ा तो इंट्रेक्शन से थोड़ा तो वो कनेक्शन होना चाहिए ऐसे लिए था कि रोबोर्ट की तरह गए पढ़ाए और निकल लेगे हाँ सर मतलब होता है यह भी चीज होता है जैसर कि मान ली जिए मतलब करहीं भी आप पढ़ा रहें यूट्व पर पढ़ा रहू हो जा फुब के प्लैटफॉम पर बढढ़ा रहा हो कहीं और पढ़ा रहे हो हर जगए तो टाइप़ आपको students मिलेंगày एक वो जो शुरुवात से ही आपसे connected रहना चाहेंगे और जो connect रहने वाला बच्चा होगा वो सब कुछ भी करके आपसे connected रहेगा लेकिन कहते हैं कि अगर वही class शायद हम offline ले रहे होते तो शायद वो connectivity और बंध पाती हम जहां पे 10 बच्चे हम से connected कर पा रहे हैं एक class अगर होता है class का महौल होता है एक face to face interaction होता है तो वही 10 के बज़ा साथ 50 होते बच्चे तो यह तो मैं मानूँगे कि एक emotional connection होता है एक guru और एक student में जो होता था वो online के time में थोड़ा सा काम हो गया है but I will not like directly say कि बच्चे respect या फिर बच्चे जो है मतलब emotionally connect नहीं करते हैं आपके पास बहुत से किसी medium से student के messages या mails आते होंगे में इट पास भी आते हैं मतलब कुछ-कुछ होते हैं जो बनाना ही जाते है connectivity हर हाल में वो बना लेते हैं लेकिन में जहां तक लगता है कि कुछ ऐसे भी बच्चे हैं जो हम silent learner होते हैं जो कभी कुछ नहीं बोलते हैं class में कभी चूब भी नहीं करते हैं वो चुप-चाप से पढ़ रहे होते हैं तो शायद ऐसे students से ना हमारा ऐसा भी नहीं होता कि हम interact नहीं कर रहे हैं या बात नहीं कर रहे हैं तो उनसे क्या होता है ना कभी connection बना है ना बन पाता है वो आते हैं, learn करते हैं, चले जाते हैं कुछ connection का पता नहीं होता लेकिन शायद अगर यही अगर offline class होती तो शायद हम चहरे से ही सही, नाम से ही सही लेकिन पहचान दे पाते हैं या फिर पहचान पाते हैं उनको कि हाँ तुम ऐसे हो, चाय भले उनसे बाते कम होती है, तो यह तो एक interaction मुझे लगता है कि वर्चुल तरीके से यह जो student and educator का जो relation होता है, वो fruitful होता है, लेकिन as compared to the offline थोड़ा सा मुझे कम फील होता है, एक emotional connectivity या फिर एक touch जो होता है, वो थोड़ा सा मतलब कम होता है, obviously, मतलब personally, जिस इंसान से आप मिलते हो उसके साथ एक अलग relation होता है और एक, मतलब, एक computer है उसको 7 बचे on करो तो वहाँ पे एक बंदा या बंदी चले आता है time होते हैं, वो बोलना शुरू करता है time बंदा खतम होते हैं, वो बंद हो जाता है बोलना, तो एक ऐसे इंसान से connect रहना, तो वो एक होता है कुछ बच्चे connectivity बना पाते हैं तो प्रोफेसिनल भी इतना करते या इतनी बार क्लास ले रहे होते हैं इतनी तो हम अपने अपने उसी रूम में और क्लास ले रहे होते हैं वरकिंग रूब की तरह भी सम्टेब्स काव करता है तो एक पर्सनल लाइफ में एक से निकल के आगया हो यह कुछ ऐसा लगाओ यह तो पर्सनल लाइफ है लेकिन मेरा बोडी लाइज प्रोफेस्नल जा रहा है हुआ करता है यह को जोटी है तो फिर मुझे लगता है कि आहाँ जोटी यू शुड भी शूब कर चुकी हुआ पर रहे हैं तो यह चीज आए दिन होती रहती है यह तो बहुत कॉमन हो गया है आप तो जो भी मैंने इस जी जी कॉमन हो गई और जैसे मतब सामने वाले सुनते हैं तो बोलते हैं कि आदब सिलाचार मैंने बोला सौरी आइकांट डू दू दिस मतलब मैंना इस पर कभी कभी ना कंट्रोल नहीं रहता है मैंना फ्लो फ्लो में जो हैं भावनाव में बह जाती हूं अ मैंने जो पॉस्टनल रूब मैं वहीं से लेती हूं मतलब मैंने उसी को एक श्टूडियो जैसा टैच अप देके रख्था मतलब घर का एक कौना स्टूडियो दूसरा कोना घर का मतलब मेरा खुद का परस्नल रूम कभी-कभी तो उस जोन से निकलना इतना मुश्किल हो ज वही नोट्स खुले हुए उसको देखके मतलब यह फील करना ही मुश्किल हो जाता है कि यह आज हो गया संडे है आज कोई क्लास नहीं है आज कोई टीचर गिरी वाली काम नहीं करना है बट कभी-कभी मुझे लगता है कि नहीं उस जोन से निकलना जरूरी है इस नौट दो फोल लाइफ इस अपार्ट अफ माइफ तो यह वाली चीज मुझे थोड़ा सा करना पड़ता है बट यह मतलब थोड़ा मुश्किल है यह टीचर गिरी वाली जोन से निकलना कभी-कभी सब चीजें जो मैंने अभी लेस्ट आउट करिए जिस पर ने बात करी सब के लामा भी आपको लगता कुछ ऐसी चीजें जो हमारे मेंटल हेल्फ पे इंपक्ट डालती है सर बस मैं वही कहूंगी कि देखिए टीचिंग कभी भी उतनी असान नहीं थी और नहीं है ठीक है चाहे कोई ओफ-लाइं पढ़ा रहा हो या ओनलाइं पढ़ा रहा हो बट मैंने अपनी टीचिंग करियर में जो सीखा है मतलब इन साल से मैं जहां मतलब जहां भी अलग-अलग मीडियम से जूरी हो इन तीन साल में मैंने यही सीखा है कि आपको बढ़ते रहना है मतलब you just can't stop at a single point अब चाहे आप student हो चाहे आप teacher हो आप कहीं रुक नहीं सकते हो और लोगों को अच्छा लगेगा ना वो तो भी दो बात कहेंगे उनको बुरा लगेगा तो भी वो दो बात कहेंगे मतलब आप सबको खुश नहीं कर सकते हो तो कहते ना कि या तो आप एक सब को खुश करना तो possible है नहीं the only thing which you can control is आप सबकी बातों को कैसे react करते हो आपका reaction बहुत सी चीज़ों को determine करता है आज के time में sir ऐसा नहीं कि सब लोग मुझसे प्यार करते हैं मतलब platform पे जितने लोग हैं या teaching partial की जो पूरी family ऐसा नहीं कि सब ही मुझे पसंद करते हैं बहुत से ऐसे भी लोग हैं जो कि आते ही शायद मेरा मूर खराब करने के लिए है लेकिन वहाँ पे एक कीज माटर करती है how I react मेरा attitude क्या है उनकी तरफ या तो मेरा Sunday एक खराब कमेंट से मैं पूरा बरबात कर सकती हूं या तो मैं कमेंट को जो हैं leave कर दूं या फिर मैं ए भाग मतिर हैं प्रब्लम जो रहें है कि आप कुछ भी कर लीजिए आप रुक नहीं सकते हो चाहाए आप दुखी हो चाहाया ख़ुष हो चाहाए आप टीचर हो चाहा आप किस यॉलazon हो चाहाए आप स्टूछ थूड उर्श अरुडट के को आपको ये रुक नहीं सकते हो और नहीं दूसरों को ये बोलके, मतलब रुखने के लिए कह सकते हो कि नहीं, आज मैं ठीक नहीं हूँ, आज मेरा mental condition ठीक नहीं है, आपको चलते रहना है रोज, कुछ भी चीज़ें आपके लिए नहीं रुखेगी, ना वक्त रुखेगा, ना बाके सब चीज़े रुखेग हैं, जिसके बावजूद भी, you have to work, चाहिए आपको काम करना है, आप रुख नहीं सकते हो, रुखोगे तो सारी चीज़े रुख जाएंगी, तो फिर वो हो जाता है कि आपको prioritize करना पड़ता है, आपकी personal life भी important है, लेकिन सांसत में professional life को भी आपको लेके चलना पड़ेगा उसको आप जस बस यूहीं नहीं कह सकते हो कि आज mood खराब नहीं है, आज professional life में entry नहीं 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 जाएगी, you can't. So must go on, and what I felt that, a teacher is always teacher, अगर मैं professors, university professors को थोड़ा साइल कर दो, तो a teacher is always teacher, और हर एक field में, हर एक professor में, there is a chances of improvement, आपका जो promotions होते हैं, आप better positions बिलाते हैं, और आपका जो promotions होता है, आपका जो growth होता है, वो आपको दिखती है, कि हाँ यह जो है पहले था junior engineer, senior engineer, यह manager, senior manager है, but as a teacher, आपका growth सिर्फ आपकी brain में होता है, उसके अलावाँ कहले होता है, आज भी है, हम तीन साल पहले भी आप एक educator थे, आज भी आप एक educator हो, और अस फिल्ड में आप रहते हो, तो whole life आप एक educator होगे, पर the growth जो होता है, एक तो हमारे brain में होती है, और दूसरे हमारे learners के दुरूप पूरे world में हो रही होती है, जहां पे भी लोग जा रहे है, so definitely हर एक field में कुछ negative चीज़े भी होती हैं, और कुछ positive चीज़े भी होती हैं, आज हमने यह बात करी कि online educators, online educators, online teaching में, mental health पे क्या-क्या चीज़े जो है impact डालती है, इसके अलामा, online teaching में कुछ ऐसी चीज़े भी हैं, जो की positive impact भी दालती है, लेकिर इसके बारे में हम बात करेंगे, फिर कभी आपके साथ, तो, thank you so much for joining this session, and thank you so much ma'am, इतना precious time देने के लिए, आप कुछ कहना चाहें, आपके लिए, आप कुछ कहना चाहें, आपके लिए, विवर्स के लिए, विवर्स के लिए, अब्यादू सार, मैं थांक्यू कहना चाहूंगी, इस session को organize करने के लिए, अब्यूसली जिसे की कहा था मैंने की, student को सिफ हमारा positive side पढ़ता होता है, कि yes, if they are the educator, they are just doing everything in an awesome way, and they are not getting any problem in their life, but, क्योंकि, हर एक field का दो पहलू होता है, तो हमने दूसरे पहलू को सामने रखने की कोशिश की, जो कि हम नहीं रखते हैं, मतलब, कोई नहीं जानता है, हम भी discuss ही नहीं करते हैं, because हमको लगता है, कि ठीक है, जो दिख रहा है, वहीं दिखने दो, उसी से मतलब है, लोगों को जो अच्छा लग रहा है, बस वहीं चलने दो, लेकिन हमने आज एक reality रखने की कोशिश की, और भी ऐसे बहुत से चीज हैं, जो कि with time might be, हम continue करें, बोलत इन साल में हमने जितना कुछ सीखा है, हमने उसी को सामने रखने की कोशिश की है, कि वो कैसे impact डालती है, हमने अपना perspective रखने की कोशिश की है, might be, कुछ लोग agree कर सकते हैं, कुछ लोग agree नहीं भी करेंगे, लेकिन जैसे मैंने का हम अलग-अलग इनसान है, एक time में जैसा म अलग-अलग इनसान के दो अलग-अलग perspective देखें, किसी-किसी topic पे हमारी सोच match हुई, किसी-किसी topic पे सर ने कुछ additionally बताया, जो वो feel करते हैं, जो वो face करते हैं, accordingly मैंने भी उसी तरीके से चीज़ें की, तो लेकिन आप, बस यह में कह सकते हूं कि आपको सीखने को बहुत क mental pressure ऐसा है, जिसके बारे में बहुत कम लोग बात करते हैं, and it's like, बहुत है mental pressure, बहुत ज़्यादा, मतलब, शायद might be sir, हम लोग उसको word में नहीं convert कर पाएंगे, इतना है, might be words, मतलब, वो proper word ही हमें नहीं मिलेंगे, जो कि हमारे level को बता सके, कि वो mental status हमारा कैसा चल रहा है, level कैसा चल रहा है, जिससाने का, the show must go on, तो वही है, show चलता रहेगा, हम excuse नहीं ले सकते हैं, कि mentally status ऐसा है, वैसा है, तो बट फिर भी हमने कोशिश की कि जितने feelings को हम शब्दों में लपेट पाएं, तनी हमने express करने की कोशिश की है, and that is of course, a second side of the educator, जो कि might be, आप unseen करके रखते हैं, but I hope आपको कुछ रहो सीखने को मिला होगा, जैसा कि मैंने बोला कि, यह हमारे muse थे, कि क्या dark side है, online teaching के, और इस बात से के लोग इत्तिफाक भी रख सकते हैं, maybe उनका experience बहतर रहा हो, या और भी खराब हो सकता है, so आपका experience कैसा रहा है, वो जरूर बताइए हमें comment box में, और आपको लगता है कि हमने reality रखते हैं बातों से, तो वो भी बताइए, और अगर आप किसी topic पे चा चाहते हैं, तो comment box में बताइए, जो भी most लगेगा हमें कि इस topic पे बात कर भी चाहिए, maybe in future हम जल्दी आपके साथ तॉपिक के साथ में जोड़ सकते हैं, और जो भी आप लोग को relatable लगा उसके बारे में भी जरूर कमेंट में बताएगी, कौन-कौन से moment से आप relate कर पाए, क तो we would love to read that, आप वो भी हमें जरूर बता सकते हैं, and thank you sir, of course, session को conduct करने के लिए, and मुझे अच्छा लगा अपनी experience को share करके, because rarely I share these kind of things with anyone, but आज अच्छा लगा है, हलका हलका लगा है, मतलब जो कहते हैं, जो कहते हैं, जो कहते हैं तिवां में ती उसको मैं आज सामने, words में फिरोने की कोशिश की, कितना कर पाई, I don't know, but yes, इतना I think मैं कर पाई होंगी, कि किसी को समझ में आ सके, what is the positive side, what is the negative side, I think negative side by default चली आती है, आप तो positive side को ही देखकर enter करते हो, किसी भी field में, but negative side को avoid नहीं कर सकते हैं, वो आपके सांथ by default आएगी, but that is the whole thing, so thank you so much sir, मुझे ब positive side भी जाना साहते हैं, और कुछ और भी चीज़े जाना साहते हैं, कि what we can, like, ऐसे topics जो थोड़े से, ऐसे मुद्धों पे हो, जिस पे बात करना हमें भी अच्छा लगे, तो definitely बता सकते हैं, so thank you so much for joining, and thank you so much for watching this video once again, मिलते हैं आप से next video में, till then bye bye, take care, and thank you so much ma'am, bye bye, thank you so much sir, thank you so much, bye bye everyone